Hello friends, welcome back to Brainheaters. तो आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे 4 day plan for chem1, ठीक है। तो ये chem1 का सब्जेक्ट चालू करने से पहले ना मैं आपको फ्यू इंस्ट्रक्शंस दे देना चाहता हूँ, ठीक है। तो पहली चीज़ है ना, हम लोग ने chem1 के लिए 20 कंसेप्ट्स निकाल के रखे हैं आपके लिए, 20 क्वेश्चंस निकाल के रखे हैं। तो वो आपको सबसे पहले करना ही करना है वो 20 क्वेश्चंस, क्योंकि उनकी प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है रिपीट होने की, ठीक है। तो ये जो नोट सेक्शन रहेगा ना, मैं उसके अंदर आपके लिए थोड़े गाइडलाइंस लिख दूंगा जो आपको ये वीडियो में फॉलो करना है, ठीक है। फिर नेक्स्ट चीज़ ये है कि MU में ना अभी ये टाइम ब्लूप्रिंट्स या फिर कोई फिक्स्ड पेपर पैटर्न है नहीं। तो अभी कैसा है कि ये 20 क्वेश्चंस ऐसे गारंटी नहीं दे सकता कि आप Clear कर ही लोगे सब्जेक्ट, क्योंकि इसमें वेरिएशंस रहते हैं बहुत काफ़ी, ठीक है। तो MU अपने हिसाब से चेंजेस कर सकता है। तो ये 20 क्वेश्चंस का है ना प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है आने का, और अगर कुछ भी चेंजेस नहीं किए, मतलब कुछ अलग से MU ने, तो आप आराम से Clear कर लोगे सब्जेक्ट, ठीक है। फिर अब जो सेकंड टिप है ना, मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो 20 क्वेश्चंस है ना ऊपर वाले, भले ही इसमें अगर वेरिएशन आ भी गया ना, तो भी मैं आपको वीडियो के एंड में एक ऐसी टिप दूंगा chem1 के लिए, तो उसमें अगर कितना भी वेरिएशन ला देना MU university वाले, अगर आपने वो चीज़ फॉलो की ना तो आप डेफिनेटली वो सब्जेक्ट Clear कर ही लोगे, मतलब chem1 आराम से Clear कर ही लोगे। तो ये वीडियो प्लीज एंड तक देखना, क्योंकि एंड में मैं एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिससे आप chem1 आराम से Clear कर ही सकते हो, ठीक है। तो अभी देखते हैं हम लोग कौन से ये 20 कंसेप्ट है, और फिर एंड में हम लोग देखेंगे एक टिप जिससे आप chem1 definitely clear कर सकते हो, ठीक है। तो चलो देखते हैं। तो ये रहा 4 day plan for chem1, ठीक है। तो अभी कैसा है chem1 में कि मैं एक चीज आपको ऊपर बता देता हूँ। आपको अभी कोई भी सब्जेक्ट स्टार्ट करने से पहले ना मेन चीज ये दिमाग में रखनी पड़ेगी, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। तो केमिस्ट्री में ना अप्रोक्सीमेटली 30% वेटेज न्यूमेरिकल्स का रहता है, अप्रोक्सीमेटली, कुछ श्योर परसेंटेज नहीं है, ठीक है। और 70% थियोरी का रहता है। तो अब स्टूडेंट्स क्या सोचते हैं कि अरे इसका थियोरी का वेटेज ज्यादा है, चलो थियोरी करते हैं। पर ये थियोरी पढ़ने के लिए ना आपको 4 से लेके 5 दिन भी कम पड़ेंगे, क्योंकि अगर आप पूरा 70 मार्क्स कवर करने जाओगे ना तो 4 to 5 days भी आपको बहुत ज्यादा कम पड़ेगा, ठीक है। पर ये 30 मार्क्स अचीव करने के लिए ना सिर्फ 3 से 4 घंटा भी है ना, अगर आप पढ़ लोगे ना अच्छे से न्यूमेरिकल्स, तो आप आराम से वो सब्जेक्ट के सब न्यूमेरिकल्स कवर कर सकते हो, ठीक है।
तो क्या इससे आपने क्या समझा कि जो 30% वाला पार्ट है ना न्यूमेरिकल, जो आपको पहले करना है कंपेयर टू 70%, क्योंकि हाँ इसका वेटेज ज्यादा है पर आपको पढ़ने में काफी ज्यादा टाइम लगेगा, ठीक है। तो अभी देखते हैं हम लोग पहले आपके लिए जो 4 day plan बना है उसमें हम लोग ने ना आपके लिए न्यूमेरिकल सबसे पहले रखे। तो अगर भले ही आप थोड़े लैग कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, तो आपके न्यूमेरिकल्स तो एटलीस्ट पहले हो ही जाएगा, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है लाइम एंड सोडा के ऊपर न्यूमेरिकल्स। फिर सेकंड है distinguish between thermoplastic and thermosetting, ठीक है। ये भी 3 मार्क्स के लिए आया है लास्ट 2 पेपर्स में, मतलब आता ही है ये सब क्वेश्चन। जो फर्स्ट डे पे है ना, फर्स्ट 2 डेज पे जो रहेगा ना वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और फिर डे 3 डे 4 वाले है ना थोड़े उतने ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, पर पढ़ना पड़ेगा Clear करना, ठीक है। फिर हार्डनेस ऑफ वाटर, इसके ऊपर भी न्यूमेरिकल है, तो लाइम सोडा, फिर ये जो 10 मार्क्स इधर हो गए न्यूमेरिकल्स के, और फिर जो एसिड वैल्यू है इसके ऊपर न्यूमेरिकल्स, तो अप्रोक्सीमेटली 14 मार्क्स न्यूमेरिकल्स के हो गए इधर। फिर अब आगे सब है theory questions, what are the conditions for use of solid lubricants, what is decay of concrete, तो ये सब चीजें थियरी क्वेश्चंस, मैं इसमें कुछ एक्सप्लेन नहीं कर सकता आपको, तो सिर्फ आप क्वेश्चंस देख लो इधर, ठीक है, कौन से कौन से। फिर limitation of phase rule, activated sludge, fabrication, reverse osmosis, और ये जो 11 क्वेश्चंस है, ठीक है। तो ये जो 11 क्वेश्चंस है ना ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, तो ये एकदम अच्छी तरीके से करना, ठीक है। 3-4 बार रीड करना, खुद से एक बार पूरा आंसर रिकलेक्ट करना, पॉइंट्स में डिवाइड कर देना, सब अच्छे तरीके से ये डे 2 तक तो कर ही लो, क्योंकि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट। फिर डे 3 पे है ना, डे 3 डे 4 पे थोड़े नॉर्मल क्वेश्चंस है, मतलब कि 1-2 बार पूछे गए हैं वैसे। तो ये जो ट्रिपल पॉइंट है, फिर रिड्यूस फेज रूल है, list the use of polymers in medicine and surgery, distinguish between dry and wet process of manufacturing of Portland cement, ठीक है। तो ये सब चीजें डे 3 के लिए आपके। और डे 4 पे brief note on CNTs, flash point, fire point, ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, ऊपर आपके क्वेश्चन नंबर 1 में आ सकता है ये, ठीक है। फिर give important functions of lubricants, explain ion exchange process and mention the conditions under which semi solid lubricants are used, ठीक है। ये भी 2-3 मार्क्स, जो 2-3 मार्क्स वाले हैं ना मेनली आपके फर्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, ठीक है। तो अब ये तो हो गया आपका डे 4 का प्लान। तो अभी आपको क्या करना है, सबसे पहले प्रेपरेशन स्टार्ट करोगे ना तो इंपॉर्टेंट चीज सबसे पहले कि ये 20 क्वेश्चंस कर लो, ठीक है। ये 20 क्वेश्चंस कर लिए ना तो आपका मेनली Clear करने का सब्जेक्ट काफी ज्यादा इजी हो जाएगा। और अब मैं जो आपको टिप दूंगा ना, ये आप अगर ये 20 क्वेश्चंस की बात करोगे ना तो आप एकदम सिक्योर हो जाओगे, मतलब कि आपको कुछ टेंशन नहीं है, आपका सब्जेक्ट 100% Clear ही Clear होने वाला है, ठीक है। तो इसमें ना आपको सिर्फ 2 चैप्टर करना है, ठीक है, 2 चैप्टर करना है आपको।
ओनली 2 चैप्टर्स, ठीक है। मैं आपको एकदम ब्रेक डाउन करके बताता हूँ कौन से चैप्टर्स क्यों कितने मार्क के लिए और कैसे, ठीक है। तो पहली इंपॉर्टेंट चीज कि जो वाटर है ना उसके न्यूमेरिकल डेफिनेटली आएंगे, और वो भी 3 से लेके 9 मार्क्स के लिए। तो वो चीज अच्छी तरीके से प्रैक्टिस कर लो, 3 से 9 मार्क्स के लिए वाटर के न्यूमेरिकल्स आएंगे। फिर जो सेकंड चीज है वाटर की थियोरी, वाटर की थियोरी है ना कितने मार्क्स के लिए आएगी पता है आपको? 5 से लेके 11 मार्क्स। तो आपका इधर आराम से कितने, अगर मैं लोएस्ट कंसिडर करूँ तो भी 8 मार्क्स हो जाता है, ठीक है। और अगर हाईएस्ट कंसिडर करूँ तो 20 मार्क इधर ही हो जाएगा। अब थर्ड चीज, ठीक है, पॉलीमर्स। अगर आपने ये चैप्टर कर लिया ना तो इसके अंदर है ना 15 से लेके 19 मार्क्स का थियोरी क्वेश्चंस आता है। तो ये था न्यूमेरिकल, ये दोनों है थियोरी, ठीक है। तो इससे क्या होगा, अगर मैं इसका भी मिनिमम पकड़ूं तो कितना हुआ 23 अप्रोक्सीमेटली, मतलब सबसे कम से कम आया तो भी 23 मार्क्स का आपका गारंटी हो जाता है कि आपको 23 मार्क्स मिल जाएंगे। और अब फोर्थ जो चीज है, जैसे आपने ऊपर के 20 क्वेश्चंस में देखा न्यूमेरिकल है इधर, तो जो बाकी के न्यूमेरिकल्स है ना, हार्डनेस ऑफ वाटर का पार्ट तो हो गया, और ये जो है लुब्रिकेंट्स के ऊपर जो न्यूमेरिकल्स है, एसिड वैल्यू और फिर बाकी सब जो लुब्रिकेंट्स के ऊपर न्यूमेरिकल्स रहेंगे वो भी आपके आराम से 3 to 4 marks cover कर लेंगे, ठीक है। तो अगर मैं सब केसेस में मिनिमम कंसिडर करूंगा ना तो भी 26 से लेके 27 मार्क्स का आपका कवर हो चुका है। तो अब ये तो रहा मिनिमम केस, मतलब अगर ये 20 क्वेश्चंस भी अगर आपने नहीं पढ़े सपोज, और सिर्फ इतनी चीजें अच्छे से कर ली, ये सब क्वेश्चंस जो मैंने बोला, वाटर के न्यूमेरिकल्स, वाटर का थियोरी, पॉलीमर का थियोरी और लुब्रिकेंट्स के ऊपर थोड़े जो न्यूमेरिकल्स है वो, तो आपको आराम से 26 से लेकर 27 मार्क्स आ जाएगा, तो आपका KT Clear हो ही जाएगा आराम से, ठीक है। तो आपको आराम से KT Clear हो जाएगा और आपको कोई टेंशन नहीं रहेगी, भले ही अगर कुछ भी चेंजेस हुए तो ये तो वेटेज तो सेम ही रहने वाला है। तो मेन चीज अभी मैं आपके लिए पूरा समराइज कर देता हूँ। पहली चीज जो 20 क्वेश्चंस दिए वो कर लो, और फिर जो एंड में मैंने आपको एक टिप दी वो अच्छी तरीके से कर लो, तो आपका पूरा chem1 का टेंशन दूर हो जाएगा और आपको और कुछ चीजें पढ़ने की जरूरत नहीं है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा ना तो प्लीज एक लाइक कर देना और कमेंट भी कर देना अगर आपको कुछ डाउट्स है। और अगर आपको आगे और बाकी सब जो वीडियोस आने वाले हैं ED, फिर जो भी सब्जेक्ट्स आपके रिमेनिंग है वो सबके, तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर देना चैनल। सब्सक्राइब करने के लिए नीचे एक बटन रहेगा, इधर भी एक बटन रहेगा, उसके ऊपर क्लिक कर देना और प्लीज बेल आइकन पे भी क्लिक करना है, तो जब भी हमारे वीडियोस आएंगे ना आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, ठीक है। Thank you.